और तो सर क्या हाल चाल है तुम्हारे, वो तुम कमेंट करके जरूर बता सकते हो। बट आज हम बात करने वाले हैं कि तुम यार school देखो, school में तो सभी जाते हैं, पढ़ने जाते हैं, बट तुम school में पढ़ने के साथ साथ उस school life को जी कैसे सकते हो, वो आज की इस video में बात करने वाले हैं। एंड बेसिकली मेरा चौदह पंद्रह साल का एक्सपीरियंस होने वाला है। अब तुमको भाई एक साल, दो साल, तीन साल तो फेल भी हुआ था क्या? अबे नहीं यार, पता नहीं वो कौन सी क्लास नहीं होती, नर्सरी, एल के जी, यू के जी, वो भी दो तीन साल करनी पड़ गई होगी। तो इसलिए मतलब इतने साल का एक्सपीरियंस लेके मैं तुम लोगों को बताने जा रहा हूँ कि school life को काटा नहीं जाता भाई, जिया जाता है। मैंने कैसे जिया और तुम कैसे जी सकते हो। अब तुम कहोगे भाई हमें क्या पता कि तुम्हारी school life कैसी थी कैसी नहीं थी, क्या पता तुम भी अपनी school life में काफी ज्यादा दब्बू रहे हो। तो भाई मैं तुम लोग कुछ इससे पहले मेमोरीज दिखाने जा रहा हूँ, कुछ बताने से पहले मेमोरी दिखाने जा रहा हूँ अपनी school life की, जो कि तुम लोगों को पता चलेगा कि मैं कैसे रहता था, कैसे जीता था और मतलब क्या क्या मैंने लोन लफड़े वफड़े किए। जब वो तुम देखो लोगे ना तुम्हें अंदाजा हो जाएगा भाई मैं कैसा था, दब्बू सा तो था नहीं school में अपने। बकचोदी करते हो, कहाँ को रह गए तुम लोग? तो I hope तुम लोगों ने देख ही लिया होगा। एक्चुअली मैंने ज़्यादा फोटोज वीडियोस नहीं इसमें इंक्लूड की है बिकॉज इसमें school में कुछ दोस्तों की मतलब की सबकी अपनी अपनी प्राइवेसी होती है जिसको मैं लीक नहीं कर सकता था, तो इसलिए कुछ दो चार फोटोज वगैरह जो है वो मैंने तुम लोगों को दिखाने की कोशिश की है। एंड I hope तुम्हें ये वाली जो मेमोरी है मेरी पसंद आई होगी। बट जब मैं इन फोटोज को देखता हूँ भाई आंखों में आंसू एंड फेस पे एक मस्ती स्माइल होती है कि भाई क्या school life, मतलब निकलने के बाद ना सब कुछ ऐसा अधूरा अधूरा सा लगता है। तो अभी तुम लोग school में होगे तो तुम्हें मजा नहीं आ रहा होगा school life को जीने का, बट कोई नहीं, ये वाली वीडियो देखो तुम लोग काफी मजा आने वाला है, ठीक है। कुछ अपने पर्सनल एक्सपीरियंस भी शेयर करूंगा एंड कुछ टिप्स पॉइंट टू पॉइंट हम बात करने वाले हैं जिससे कि तुम्हें school life जीने में काफी ज्यादा मजा आने वाला है। सो यहाँ पे जो हमारे पास फर्स्ट है वो आता है, हम बात करते हैं कॉन्फिडेंस से। अगर तुम school में जा रहे हो, तुम लोगों को मजा school में इसलिए नहीं आ रहा क्योंकि तुम लोगों का कॉन्फिडेंस लो है। जाते हो किसी कोने में पढ़ रहे हो, अगर टीचर बोलते हैं बेटा कॉपी दिखाओ तो कॉपी दिखा दो, अगर नहीं बोलते हैं तो नहीं दिखाते हो और सीधा छुट्टी में घर चले आते हो बोर हो के, और घर पे अलग सा स्ट्रेस रहता होगा, फिर साल अगले दिन जाना है, ये भी होमवर्क है वो भी होमवर्क है। बट वहीं पे तुम लोग के दूसरे दोस्त भी होते होंगे पूरे school में, भाई उनका रोला रुतबा रहता होगा, घर पे जाते होंगे, पढ़ते वढ़ते होंगे, मस्त school में आके टीचर को सुनाते होंगे, टीचर से बातें करते होंगे, टीचर को अपना फैन बनाते होंगे, लड़कियों को अपना फैन बनाते होंगे, दोस्तों के ग्रुप में वही बादशाह होते होंगे। उन लड़कों की हम बात करने वाले ना कि दब्बू लड़कों के, ठीक है। सो फर्स्ट ऑफ ऑल यहाँ पे कॉन्फिडेंस को अपने हाई रखना है, दब्बू सा नहीं बनना। जो भी बातें करनी दोस्तों के संग, भाई क्या हाल चाल है, तेरी बंदी का हाल कैसा है, साले तूने ये याद किया कि नहीं याद किया वो थोड़ा सा बता दे, साले तो अपने नोट्स बुक दे दे, नहीं तो तेरे बैग का तो बुरा हाल हो जाने वाला है। इस टाइप से अगर तुम बातें करोगे ना किसी भी लड़के से तो भाई वो तुम लोगों से टोटली फ्रैंक हो जाने वाला है। अब ये नहीं कि भाई यार इधर आइयो, यार तेरा सर का पूरा है, नहीं है यार, थोड़ा सा मदद कर देना यार प्लीज प्लीज, ऐसा नहीं होना चाहिए। बहन जो दोस्त है वो तुम्हारे, पापा नहीं है जो डर डर के बात कर रहे हो, ठीक है। तो ऐसा नहीं होना चाहिए, कॉन्फिडेंस को हाई रखो। जो हमारे पास सेकंड है वो आता है कि अगर तुम लोग school में कोई भी इवेंट्स वगैरह हो रहे हैं तो भाई उसमें हिस्सा लो यार, वाकई में बता रहा हूँ। अगर तुम्हें पूरा साल कोई school नहीं जानना, तुम तीन चार साल से पढ़ रहे हो, अभी भी तुम्हें कोई बच्चा नहीं जान रहा, कोई टीचर नहीं जान रहा, तो तुम लोग एक बार अपने school में पार्टिसिपेट करके देखो भाई, उसके बाद से तुम्हारा टीचर, मैम, मैडम, प्रिंसिपल, क्या लड़के क्या लड़की क्या बच्चे, मतलब सब जानने वाले हैं तुम्हें। एक बार पार्टिसिपेट करके तो देखो। अब तुमको भाई पार्टिसिपेट में करे तो करे क्या, तुम कोई डांस ले सकते हो, कोई स्पीच ले सकते हो, कोई भाषण एकदम ऐसा कि धलकाने वाला, जैसे लाइक जैसे मोटिवेशनल स्पीकर्स देते हैं ना, तो वैसा दो यार, धलका दो एकदम। और उसके बाद से कोई नाटक नौटंकी वगैरह कर सकते हो, कुछ चुटकुले वगैरह दे सकते हो, जो कि काफी ज्यादा मजा आने वाला है तुम लोगों को। तो इस टाइप से तुम तैयार कर सकते हो, जो कि उसके बाद तुम्हें पूरा school वगैरह जानने लगेगा, भाई यार ये बच्चा कौन है, आज तक पता नहीं चला इसके बारे में, इतना अच्छा स्पीच भी देता है, ओहो इतनी अच्छी डांस कर लेता है। एंड जो हमारे पास नेक्स्ट है वो आता है कि भाई देखो, अब तुम लोग क्लास में ना कोई ना कोई हेड रहता होगा, अब जरूरी नहीं कि वो कोई दूसरा ही बने, वो तुम भी बन सकते हो। मैं अपनी क्लास में सबसे ज्यादा हेड था, ये मतलब ऐसे जो भी छोटे मोटे ऑर्गेनाइज करना होता था इवेंट्स को, हम बड़े क्लास के लड़के थे तो हमें ऑर्गेनाइज करना होता था कि यार छब्बीस जनवरी पे ये होगा वो होगा ऐसे ऐसे होगा, तो वो टीचर्स के संग संग हम भी इंक्लूड रहते थे बड़े लड़कों में। तो यार टीचर क्या करते थे ना, आ, हमारी क्लास से कुछ भी सपोर्ट वगैरह चाहिए होती थी तो टीचर बच्चों को नहीं बोलते थे, सीधा पहले हमें आके बता देते कि पीयूष ऐसी ऐसी बात है, अपनी क्लास को जरा राजी करवा लेना और छुट्टी के बाद तुम लोग थोड़ा रुक जाना, काम एक्स्ट्रा है। तो फिर उसके बाद क्या होता, मैं <laughs> अपनी क्लास को मनवा लेता था, ओए रुक जाइए सर ने बोला भी छुट्टी के बाद कोई नहीं कर जाएगा। लड़के तो लड़के, लड़कियों को भी आराम से बनवा लेते थे, क्योंकि यार हम ऐसे नहीं थे भाई दब्बू से कि यार दो चार लड़कों का फ्रेंड है आराम से रह रहे हैं और लड़की से कोई मतलब ही नहीं, लड़कियों से बात ही इतनी कोई हाँ हाय हेलो भी बोल ली तो हम हाय हेलो बॉस बोले काम खत्म है, ऐसी बात नहीं। लड़कियों से भी हम उतना ही फ्रैंक थे जितना लड़कों से थे। तो अगर तुम लोगों को भी school life में जीना है तो लड़कियों से भी बात करो यार, लड़कों से भी बात करो, चाहे तुम्हारी क्लास के हों या तुम्हारे अदर क्लास के हों, सीनियर जूनियर हो, सबसे बात करो और साथ ही साथ टीचर प्रिंसिपल सबसे बात करो, जिससे कि जब तुम निकलोगे ना भाई school से तो भाई तुम्हारा एक रोला रुतबा रहने वाला क्या भाई यार इस school में एक पीयूष नाम का लड़का भी पढ़ता था जिसका रोला रुतबा हुआ करता था एक टाइम पे, जो काफी ज्यादा सही रह सकता है। अभी तुम निकल भी जाओगे ना school से तो फिर भी school में ना जब कोई भी नए टीचर वगैरह आएंगे या जब भी कहीं ऐसे लड़कों की बात होगी तो वो उसमें तुम्हारा नाम सबसे पहले आने वाला है। एंड जो हमारा पास नेक्स्ट है वो आता है तुम्हारा ड्रेसिंग सेंस। अब school में जा रहे हो, टीचर तुमसे तब तक अट्रैक्टिव नहीं होगा जब तक तुम प्रॉपरली वेल मेंटेन नहीं रहोगे। अब तुम लोग अपनी ड्रेसिंग सेंस को ओवरऑल फिटिंग करवा सकते हो, जिससे कि तुम लोग की काफी ज्यादा बॉडी जो है इनहेंस होगी, अपने हेयर बियर्ड को अच्छे से प्रॉपरली मेंटेन करवा सकते हो। अपने आप पे थोड़ा ध्यान देना होगा, अपने आप को पूरा क्लीन रखना होगा, जिससे कि तुम काफी ज्यादा साफ सुथरे स्टूडेंट लगने वाले हो। एंड कोई बदबू वगैरह आ रही तो भाई डिओड्रेंट परफ्यूम वगैरह मार के जाना, बट उतना हार्ड भी नहीं होना चाहिए जो कि पूरी क्लास को महका दे, हल्का सा लाइट फ्रेग्रेंस वाला होना चाहिए जो काफी ज्यादा अच्छा रहेगा। बट अगर तुम लोग को नहीं पता कौन सी लाइट फ्रेग्रेंस वाला है तो मैंने ओवरऑल अपने चैनल पर परफ्यूम के ऊपर काफी सारी वीडियोस बनाई हुई है, तुम जाके चाहे तो वाली वीडियोस चेक कर सकते हो। भाई वाकई में बोलना तो भाई टीचर की अगर तुमने अच्छे से रिस्पेक्ट कर ली, टीचरों का आदर सम्मान कर लिया, तो भाई अगर तुम school छोड़ के जा भी रहे हो, मतलब ट्वेल्थ के बाद अगर तुम्हारा फेयरवेल हो गया, विदाई हो गई है, बट उसके बाद भी अगर टीचरों को कभी अच्छे स्टूडेंट में याद करना हुआ ना तो भाई वो तुम्हें सबसे पहले याद करने वाले हैं। तो अपने school में भाई मैं दिल से बताऊँ ना तो टीचर से हम इतना ज़्यादा फ्रैंक थे, टीचर को इतनी ज़्यादा रिस्पेक्ट देते थे कि यार आज भी अगर टीचर को याद आएगी ना भाई उसमें हमारा नाम सबसे पहले आने वाला है। ये तो मुझे पता है हमारे ग्रुप का नाम सबसे पहले आने वाला है, क्योंकि अगर टीचर को कुछ भी काम वगैरह होता था छोटा मोटा कहीं मार्केट वगैरह भी जाना है या उनका कुछ काम वगैरह था वो थोड़ा मोड़ा हम कर दिया करते थे, या अगर टीचर को कहीं छोड़ने वगैरह भी जाना है तो भाई वो हम सबसे पहले तैयार रहते थे, सर कहाँ जाना है, तो अगर सर को कहीं जाना भी होता था वो हमें थोड़ा मोड़ा बोल देते थे कभी कभार अगर कहीं जाना वाना हुआ कि पीयूष बेटा थोड़ा सा यहाँ तक छोड़ देना, और हमारे पास होती थी बाइक तो भाई हम आराम से उन्हें छोड़ दिया करते थे। और टीचर को भी हम याद रहते थे, कभी टीचर अपनी पर्सनल बातें बताते थे बाइक पे चलते चलते कि हमारा यहाँ पे एक स्टूडेंट पढ़ता था, इसे काफ़ी अच्छा था। और जब इन फ्यूचर जब वही टीचर किसी और की बाइक पे बैठेगा ना तो फिर वो तुम्हारा नाम लेगा, यहाँ पे एक पीयूष नाम का लड़का हुआ करता था, इसे हम पढ़ाते थे और आज ये यहाँ लग गया वहाँ लग गया। तो जब तुम टीचर से ऐसे कॉन्टैक्ट में रहोगे ना तो जब इन फ्यूचर टीचर तुम्हें याद करेगा तो एक अच्छी छवि टीचर के दिमाग में तुम्हारी बनने वाली है। तो इसलिए टीचरों की रिस्पेक्ट करो, टीचरों से एक तो अच्छे से बात करो। कुछ लड़के होते हैं दब्बू से होते हैं, कॉपी चेक हाँ या ना में जवाब दिया उसके बाद निकल ली, नहीं, टीचर से कुछ अपनी पर्सनल बातें भी शेयर कर सकते हो, जिससे कि टीचर भी तुमसे अपनी पर्सनल बातें शेयर करेगा। और जब पर्सनल पर्सनल बातें शेयर होती है ना तो उस इंसान को दूसरा इंसान कभी भुला नहीं सकता। जिससे कई बार ऐसा होता है कि <laughs> फेयर वगैरह नहीं पूरी है, कुछ याद नहीं है, तो टीचर छोड़ भी देते हैं इसी रिलेशन की वजह से कि जाने तो हमारा बच्चा बाद में याद कर लेगा। तो मतलब काफ़ी ज़्यादा सही रह सकता है अगर तुम इस टाइप कॉन्टैक्ट बना रहे हो, कनेक्शन बना रहे हो टीचर से तो। बट हाँ, मोस्ट ऑफ द टीचर मेरी लाइफ में काफ़ी ज़्यादा अच्छे मिले हैं, जो कि मुझे हमेशा अच्छे तरीके से गाइड किए हैं। और जो मेरे पास नेक्स्ट है वो आता है यूनिक टैलेंट। पढ़ने में तुम एवरेज हो, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, बट तुम्हारा एक यूनिक टैलेंट होना चाहिए जिसके बारे में पूरे school को पता होना चाहिए कि भाई तुम्हारे अंदर यूनिक टैलेंट क्या है। अब कुछ लोगों के अंदर बहनचो क्लास में ना काफी अच्छे अच्छे यूनिक टैलेंट भरे हुए रहते हैं, लेकिन पूरे school वालों को पता ही नहीं रहता, जिसकी वजह से उनको ना उस टाइप की रिस्पेक्ट नहीं मिल पाती। बट मुझे पता था कि मेरे अंदर कौन सा टैलेंट है और मैंने उसको अपने school वालों को बताया, जिसकी वजह से मेरे school में काफी ज्यादा वाह वाह होने लगा, टीचर के बीच में भी, बच्चों के बीच में भी। अगर कोई टीचर को कोई दिक्कत वगैरह होती, फेस रिलेटेड पिंपल वगैरह आ जाते हैं, या कुछ उन्हें शादी वगैरह में कुछ ऐसा पर्सनली पहनना वगैरह है, शादी वगैरह में स्मार्ट दिखना है, तो वो मुझसे आके पर्सनली पूछते थे, पीयूष यार जरा बताइए तूने इतनी सारी वीडियोस वगैरह बना रखी है तो मेरे को भी बता दे थोड़ा सा कि मेरे आउटफिट के ऊपर क्या अच्छा लगेगा क्या नहीं अच्छा लगेगा, मेरे फेस के अकॉर्डिंग मैं कौन से टाइप के सूट वगैरह ब्लेजर वगैरह वियर करने चाहिए। तो वो मैंने गाइड किया है काफ़ी सारे टीचर्स वगैरह को और अपने दोस्तों को तो साला मैं आज भी गाइड करता हूँ। जब भी कहीं जाना होता है तो फोन करके पूछ लेता है भाई क्या पहनूं क्या ना पहनूं जरा बताइए। मैं कहता हूँ कि भाई मेरा इंस्टाग्राम खोल के देख ले, मेरे पास इतने सारे कलेक्शन है कपड़ों के, जो सा भी अच्छा लगे तो भाई वो बेसिकली सिलवा सकता है या खरीद सकता है। मैंने खरीदे थे इस दुकान से, तू जाके इस दुकान पर मेरी ये फोटो दिखा देगा तो बेसिकली तुम्हें इस टाइप के कपड़े मिल जाने वाले हैं, जो काफ़ी ज़्यादा सही रह सकता है भाई। और मतलब मेरे पास ये यूनिक टैलेंट था जिसकी वजह से पूरे school वाले जो है ना मेरी रिस्पेक्ट करते थे और पूरे school वालों को मेरे चैनल भी पता था, जिसकी वजह से का तो थोड़ा सा बढ़ जाता था, मतलब टॉपर से ज़्यादा इज्जत होती थी मेरी इस school में, जो कि यूनिक टैलेंट अगर तुम्हारे पास है तो पूरे school वालों को देखो काफ़ी मजा आने वाला है। और हाँ भाई बेसिकली अगर तुम इन सब चीज़ों को ट्राई कर लेते हो ना, अपने school में अप्लाई कर लेते हो, तो भाई क्या तुम्हारे सीनियर, क्या जूनियर, क्या तुम्हारी क्लास की लड़कियां सब तुमसे इंप्रेस हो जाने वाले हैं, क्योंकि यार school में तुम्हारा ये रुतबा एंड रोला रहने वाला है। एंड school में जिसका रुतबा रोला रहता है तो भाई उसका पूरे school में सिस्टम चलता है, एंड जब सिस्टम चलता है तो भाई पूरी लड़कियां उसकी दीवानी होती हैं। तो भाई मैं दिल से बताना तो मेरी क्लास में भाई मेरी काफ़ी सारी लड़कियां दीवानी थी। अब सब बोल तो नहीं पाएंगे ना आई लव यू पीयूष, क्योंकि उन लोगों को पता था कि भाई इतना स्मार्ट लड़का आज तक सिंगल कैसे रह सकता है। तो इसलिए उन लोगों ने भी आज तक मुझे बोला नहीं बट हाँ मन में सभी के रहा हो खास ये मेरा बंदा होता। बट हाँ अगर तुम लोगों ने ये सारी सारी चीज़ें ट्राई कर ली तो उसके बाद तुम जिस भी लड़की को चाहे थोड़ा सा घास डालने की ज़रूरत है, वो अपने आप सेट हो जाने वाली है तुमसे। तो बस मुझे इस video में इतना ही बताना था। एंड मैं जाते जाते एक और चीज़ बता दूँ, और भाई अगर तुम school life से निकलने के बाद भी school life को अच्छे से याद रखना चाहते हो ना तो school life में और भी अच्छी अच्छी मेमोरीज क्रिएट कर सकते हो। भाई मैंने तो किया है, अपने दोस्तों के संग कहीं घूमने गया हूँ, school ट्रिप्स वगैरह अगर कहीं जा रही है तुम वहाँ पर जा सकते हो, जिसमें अच्छी अच्छी फोटोज वगैरह क्लिक करवा सकते हो। बट इन फ्यूचर जब तुम इन फोटोज को देखो तो तुम लोग काफ़ी ज़्यादा मजा आ जाने वाला है। एंड अगर school में कहीं फंक्शन पार्टीज प्रोग्राम वगैरह हो रहे हैं तो फोन लेके जाओ, फोटोज वगैरह क्लिक कराओ, जिससे कि ये भी तुम लोग की काफी यादगार चीजें रहने वाली हैं। मतलब जिस टाइप से भी हो सकता है ना, school मेमोरीज को क्रिएट करने की कोशिश करो अपने एक्साइटमेंट भरी चीजों से। school में जो भी कुछ एक्साइटमेंट भरा नहीं हो रहा है तुम उस चीज को एक्साइटमेंट भरा बना दो, जिसकी वजह से देखना जब तुम school से निकलोगे ना भाई, लोगों को लगेगा कि प्रिंसिपल को लगेगा, टीचर्स को लगेगा यार अब तो क्या ही मजा आएगा, अब तो निकल गया, कुछ school में इंटरेस्टिंग रह ही नहीं गया। अगर तुम इस टाइप का अपने आप को करेक्टर बना लेते हो ना भाई school में, तो काफी ज्यादा मजा आने वाला है। एंड मेमोरीज मस्त मस्त क्रिएट करना भाई। अगर school में तुम लोग के अलाउ है भाई फोन ले जाना, तो भाई तुम फोन लेके जाओ, अच्छी अच्छी फोटोज वगैरह क्लिक कर सकते हो। तो बस मुझे इस video में नहीं बताना था। वीडियो अच्छी लगी तो चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हो, वीडियो को लाइक कमेंट शेयर सब कुछ। तब तक लेते रहिए, बाय बाय।